आपको टेंशन फील हो रहा है, तो इसी दौरान मेरे जरिए मैं आपको हंसाऊं, आपका स्ट्रेस थोड़ा कम करूं। कैसे? मिमिक्री, स्टैंड अप कॉमेडी और पपेट शो के जरिए। तो चलिए आज के इस <clears throat> लाफ्टर राइड में मैं यानी कि Ameet Havaldar आपका स्वागत करता हूं और आपको ले चलता हूं कहां पर? लाफ्टर राइड पे। टकड़क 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 टकड़क। दोस्तों ऐसा कहता है कि laughter is the best medicine. Yes, laughter is the best medicine. और मैं 21 साल से बहुत ही प्राउड के साथ कह सकता हूं कि I am making people laugh, यानी कि मैं उनकी इम्यून सिस्टम थोड़े हद तक तो बढ़ा रहा हूं यार। यानी मेरे में देखिए कितना विटामिन सी भरा हुआ है, कितना विटामिन सी भरा हुआ है मेरे में। एनीवे, <clears throat>
Looks like Amit is logged off again. आज तो हमारी और कनेक्टिविटी की जंग है और हम हार मानने वाले हैं नहीं। So we will make sure we laugh out loud with Amit. He is back. Amit, can you hear us?
एक छोटा सा इश्यू ऐसा हुआ है, यहाँ पर थोड़ा सा जो पावर कट आ रहा है जा रहा है, इसलिए मैं आप खुद ही को कर बुलंद इतना कि खुदा खुद बंदे से पूछे, बता तेरी रजा क्या है। लेकिन आज का सिचुएशन देखते हुए, आज का सिचुएशन देखते हुए मैंने इस शेरो शायरी को चेंज किया है और वो शेरो शायरी का चेंज ऐसा है कि खुद ही का इम्यून सिस्टम कर बुलंद इतना, खुद ही का इम्यून सिस्टम कर बुलंद इतना कि कोरोना वायरस खुद पेशेंट से पूछे, भाई तू क्या खाता है? आज देखिए कोरोना का असर हर एक इंसान पे कुछ इस तरह से पड़ा है कि बस रे बस इंसान हंसना भूल गया है। लेकिन मैं, हम जैसे कलाकार लोगों को हंसाते हैं, तो मैंने बहुत सारे शोज किए हैं। देखिए बहुत सारे शोज में मैंने देखा है कि हर कोई बंदा हंसता है और देखिए हंसने के अलग-अलग तरीके होते हैं, अलग-अलग स्टाइल होते हैं। कुछ लोग नॉन स्टॉप हंसते हैं। <laughs> उनको रोकना पड़ता है। तो इसके विपरीत कुछ लोग ऐसे होते हैं, ऐसा लगता है कि इन्होंने बहुत बड़ा लोन लिया हुआ है और हंसने में देखिए कैसे जो है कंजूसी से हंसते हैं लोग। तो दोस्तों पता नहीं चलता हंस रहा है या बेचारा मेहरबानी कर रहा है। तो हंसने के अलग-अलग तरीके हैं। ये कोरोना काल में हर किसी के पास जो है बिजनेस में नुकसान है और हर कोई अपने अपने जॉब्स खो बैठ रहा है। ऐसे में देखिए फिल्म स्टार्स ने भी सोचा यार अभी शूटिंग तो चालू नहीं हुई तो हमें कुछ साइड बिजनेस करना चाहिए। तो देखिए कुछ फिल्म स्टार्स ने साइड बिजनेस क्या शुरू किया। अक्षय कुमार, अक्षय कुमार बेच रहे हैं मास्क अपने स्टाइल में।
जो मेरे पास है वो मैं बेचता हूँ और जो मेरे पास नहीं है वो मैं डेफिनेटली बेचता हूँ। <laughs> और फिलहाल तो मैं बेच रहा हूँ मास्क, क्योंकि कोरोना को खत्म करने का लिया है मैंने टास्क। <laughs> ये मास्क एक नहीं दो नहीं बल्कि पूरे फाइव लेयर मास्क है। ऐसे पहनोगे तो आपके पास, आपके पास कोरोना का वायरस तो क्या, आपकी अपनी बीवी भी नहीं आएगी। <laughs>
वो आके निकल गए। हाँ जी, ये देखिए फरमाइश यहाँ पे शुरू हो गई है। हमारे जो भाटिया साहब ने कहा कि अनिल कपूर की फरमाइश ली, वो सारी चीजें मैं लूंगा लेकिन स्टेप बाय स्टेप लूंगा। पहले हम धीरे धीरे टेम्पो स्टार्ट करते हैं, धीरे धीरे जो ग्राफ को बढ़ाते हैं। हाँ जी, तो मैं हाँ, तो इसके बाद देखिए अजय देवगन अपने स्टाइल में, तो अजय देवगन जो पुलिस डिपार्टमेंट में ज्वाइन हो गए हैं और वो कोरोना के काल में सिग्नल पे खड़े हैं और देखिए अपने स्टाइल से कवर कैसे कर रहे हैं।
ये गांव मेरा है, मैं इस गांव का बाजीराव सिंघम। अगर बेवजह कोई घर से बाहर निकला, अगर बेवजह कोई घर से बाहर निकला तो हटा बाजी सटक रे, हाजी रे अली, अब तुम्हारा पिछवाड़ा सुझाने की आपकी बारी आली, आपकी आई, आपके बारी आली।
ये देख के तो कोई अपने घर से बाहर निकला ही नहीं। अब देखिए नवाजुद्दीन सिद्दीकी, तो नवाजुद्दीन सिद्दीकी बेच रहे हैंड सैनिटाइजर।
क्या डर गया? मुझे बड़ा मजा आता है जब कोई डरता है। अरे पता चलता है इसको अपने जिंदगी की कितनी परवाह है, और जिसको अपने जिंदगी की परवाह है, माँ कसम वो अपने घर पे रहेगा, अरे घर से बाहर नहीं निकलेगा, घर से बाहर निकलेगा। <laughs> अपने माँ का, बाप का, बहन का, भाई का, सबका हाथ के फैजल के हैंड सैनिटाइजर से धोने करे, सबका हाथ ये फैजल हैंड सैनिटाइजर धोने। <laughs>
अभी तो आप देखिए टाइगर श्रॉफ, तो टाइगर श्रॉफ बेच रहे हैं प्याज, बेच रहे हैं कांदा, प्याज, ऑनियन बेच रहे हैं। वो, वो बेचारे रोड साइड खड़े, आ, एक लड़की आती है प्याज खरीदने के लिए, तो उसको देख के कहते हैं
<laughs> पता है, पता है मैंने तुझे आज यहाँ किस लिए बुलाया, क्योंकि यहाँ कोई झूठ नहीं बोलता, सच कह रहा हूँ। <laughs> ये प्याज मुझे बहुत पसंद है और अगर तू भी ट्राई कर ले तो गारंटी है ये प्याज तुझे भी पसंद आएगा।
वो लड़की बोली क्या, अरे तुम यहाँ भी हीरोपंती कर रहे हो?
यार क्या करूं, सबको आती नहीं और मेरी छाती नहीं।
वो लड़की ने पूछा ठीक है ठीक है, अब ये बताओ कि ये जो प्याज के क्या भाव है?
ये सौ रुपए, ये दो सौ रुपए, ये तीन सौ रुपए, ये छह सौ रुपए, ये पाँच सौ रुपए, ये छह सौ रुपए।
लड़के बोले अरे बस करो बस करो यार, तुम तो भाव बढ़ा दे जा रहे हो।
इतनी जल्दी क्या है, अभी तो मैंने स्टार्ट किया है।
वो लड़की बोली, <clears throat> वो लड़की बोली अरे क्या कर रहे हो, ये, ये, ये तो तुम्हारे सारे प्याज जो सड़े हुए हैं।
मुझ पे आती मैं छोड़ देता हूँ, मेरे प्याज पे आती मैं फोड़ देता हूँ।
ये सुन के लड़की बिना पीछे मुड़े दुम दबा के भाग गई। तो ये सारे आइटम्स हैं दोस्तों। <clears throat> अच्छा, ये जैसे बॉलीवुड के जो सुपरस्टार्स पे जैसे कोरोना काल का बहुत ज्यादा फर्क पड़ा है, वैसे ही फर्क पड़ा है हमारे बॉलीवुड के गानों में। तो हमारे बॉलीवुड में बहुत सारे गाने बने हैं और उन गानों में एक शब्द है प्यार, ये शब्द है। तो जहां जहां गानों में प्यार ये शब्द है, सोचिए अगर उस जो प्यार ये शब्द की जगह पर वहां पर अगर हम लोगों ने जो कोरोना ये शब्द डाल दिया, तो जहां जहां प्यार शब्द है वहां वहां कोरोना डाल दिया है।
मैंने कोरोना तुम्ही से किया है, मैंने दिल भी तुम्ही को दिया है, अब चाहे जो हो जाए मैं दुनिया से अब न डरूं, तुझी से मैं कोरोना करूँ। जहाँ जहाँ कोरोना शब्द है वहाँ वहाँ प्यार, जहाँ प्यार शब्द है वहाँ वहाँ कोरोना डाल दिया है। बहुत कोरोना करते हैं तुमको सनम, कोरोना हुआ इकरार हुआ है, कोरोना से फिर क्यों डरता है दिल, एक कोरोना का नगमा है, झूठी मौजों की रवानी है। अब मामला यहाँ तक तो ठीक है, <clears throat> कोरोना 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 चाहिए, थोड़ा कोरोना चाहिए, जाने मन गुल बदन मेरी बात मानिए, चाहिए थोड़ा कोरोना। अब ये तो ठीक है, आ, इसके बाद का गाना देखिए, <clears throat> इसके बाद का गाना, <clears throat> एक तो कम जिंदगानी उससे भी कम है जवानी, ओ कोरोना लो, ओ कोरोना लो। ये सारी चीजें कोरोना काल में चल रही है दोस्तों। अच्छा, आ, इसका असर देखिए, हर चीज पे कोरोना का किस तरह से असर पड़ा है वो मैं आपको बता रहा हूँ। आप जैसे टीवी ऑन करते हैं तो आप तो आप देखते हैं बहुत सारे कमर्शियल्स चल रहे हैं, बहुत सारे एडवर्टाइजमेंट्स चल रहे हैं, तो उन सारे एड्स पे भी कोरोना का किस तरह से असर पड़ा है देखिए। अब मैंने आ, एक एड देखा, तो वो एड थी पेस्ट की एड थी, टूथपेस्ट की एड थी, तो उसमें कोरोना कैसे डाल दिया, कोरोना इफेक्ट। ये है स्पेशल टूथपेस्ट, इससे अपने दांतों को मांजिए, अपने दांत एकदम चमकने लगेंगे, एकदम आपके मसूड़े भी चमक लेंगे। पता है क्यों? क्योंकि इस पेस्ट में है विटामिन सी। यार पेस्ट में विटामिन सी है, अगर पेस्ट में विटामिन सी है तो ये बताओ कि इसे दांत मांज के इसको थूकना है फिर इसको निगलना है। कमाल है यार, पेस्ट में विटामिन सी डाल दिया। हाँ, एक और मैंने ऐड देखा था, वो ऐड था साबुन का ऐड था, तो साबुन में भी इन लोगों ने जो विटामिन सी नहीं छोड़ा। अगर आपकी त्वचा सूखी पड़ रही है, रूखी पड़ रही है, बेजान पड़ रही है, तो पेश है ये साबुन। ये साबुन से नहाइए, ये साबुन का झाग आपके चमड़ी में जाएगा, आपके स्किन में जाएगा और आपके स्किन में निखार लाएगा, क्योंकि इस साबुन में है विटामिन सी।
साबुन में विटामिन सी है। अगर साबुन में विटामिन सी है तो उसको झाग करके उसको जो वेस्ट क्यों करे, ऐसे सीधे पकड़ो और डायरेक्ट विटामिन सी अंदर। एड्स कैसे कैसे आते देखिए। आ, एक एड ने तो हद कर दी। आ, आ, एक एड देखिए कैसी थी, क्या आपके जूते बेजान लग रहे हैं, क्या आपके जूते फटे पुराने लग रहे हैं, तो ये है स्पेशल शू पॉलिश। इससे, इससे अपने जूतों को पॉलिश कीजिए और अपने जूते चमकने लगेंगे और अपने जूतों की इम्यूनिटी सिस्टम बढ़ाइए, क्योंकि इस शू पॉलिश में है विटामिन सी। शू पॉलिश में विटामिन सी तेरे बाप ने डाला था। दोस्तों ये ऐड देख के तो मैंने कहा कहां है मेरा जूता, लाओ। ये सारी चीजें हैं। <clears throat> I hope कि आप सब लोग एंजॉय कर रहे हैं। यहाँ पे मुझे जो कमेंट्स भी दिख रहे हैं, मैं आप सबसे जो है माफी कहना चाहूंगा क्योंकि आज हमारे यहाँ पर जो है पावर कट का थोड़ा सा प्रॉब्लम है, तो अचानक से पावर कट हो गया है, इसलिए मैं लैपटॉप से जो है लॉगिन नहीं कर पाया। मैं अपने मोबाइल से आप सबको हंसा रहा हूं। एनीवे <clears throat> दोस्तों, आप भी जानते हैं आईपीएल टूर्नामेंट चल रहा है, है ना? आईपीएल टूर्नामेंट चल रहा था। एक बार अपने बॉलीवुड के कुछ जो है हमारे बॉलीवुड के एक्टर्स ने सोचा यार हम भी क्रिकेट खेलते हैं, तो बॉलीवुड के एक्टर्स ने अपनी एक क्रिकेट टीम बना ली और बॉलीवुड के एक्टर्स अपने स्टाइल से बॉलिंग कर रहे हैं और किस तरह से अंपायर को अपील कर रहे हैं। देखिए सबसे पहले शत्रुघ्न सिन्हा किस तरह से बॉलिंग करके किस तरह से अंपायर को अपील करते हैं।
हाय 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 खामोश, जली को आग कहता, बुझी को राख कहता। जिसने अभी अभी बॉलिंग की उसे शत्रुघ्न सिन्हा कहता, समझा? अंपायर अभी अभी मैंने बॉलिंग डाली है, बोलो आउट है ना, out that, out that, out that, out that, out that.
ये स्टाइल देख के अंपायर ने पूछा, भाई भाई ये तू मुझे पूछ रहा है या फिर तू खुद अपना डिसीजन बता रहा है? वो आके निकल गए। अब उसके बाद, हाँ जी, तो अब उसके बाद आ रहे हैं राजेश खन्ना किस तरह से अपने स्टाइल से बॉलिंग करके किस तरह से अपील करते हैं। देखिए, हे अंपायर, अरे अभी अभी मैंने बॉलिंग की है रे, हाउस that? Umpire बोला not out. How's that? Umpire बोला not out. How's that रे? अंपायर बोला ना एक बार नहीं बोला ना भाई, बार बार एंगल बदल बदल के क्या पूछ रहा है? अंपायर, अरे तूने आउट नहीं दिया, मैं रोऊंगा नहीं क्योंकि I hate tears रे।
वो आके चले गए। अब देखिए कि अपील कर रहे हैं हमारे सलमान खान किस तरह से।
अंपायर, हमारा नाम है पवन कुमार चतुर्वेदी, हम बजरंग बली के भक्त हैं, हम इंडिया से आए हैं।
ये सुन के अंपायर बोला तो मैं क्या पाकिस्तान से आया हूँ?
हम कभी, हम कभी झूठ नहीं बोलते, आप भी झूठ मत बोलो। हमने अभी अभी बॉलिंग की है, सच सच बताओ आउट है या नहीं?
अंपायर ने फिर पूछा तुम कभी झूठ नहीं बोलते?
नहीं, हम बजरंग बली के भक्त हैं, कभी झूठ नहीं बोलते।
ये देख के अंपायर ने पूछा अगर तुम झूठ नहीं बोलते तो एक बात सच सच बताओ, उस दिन गाड़ी कौन चला रहा था?
अबे आउट नहीं देना है तो मत दे, लेकिन बच्चे की जान मत ले।
वह वो आके निकल गए। तो अभी उनके पीछे पीछे आ रहे हैं देखिए अपील करने के लिए फरहान अख्तर। अ, हाय, अ, अगर दिलों में अपनी बेताबियाँ लेके चल रहे हो, अ, तो जिंदा हो तुम। <laughs> अगर अपने बॉलिंग से, अगर अपने बॉलिंग से <laughs> बैट्समैन की डंडी उखाड़ रहे हो, अ, तो अच्छे अंपायर हो तुम। और, <laughs> और मेरे अपील करने पर अगर उंगली ऊपर उठा रहे हो तो बहुत अच्छे अंपायर हो तुम। How's that? Umpire बोला not out. Oh shit, मेरे इतने अपील करने पर भी आपने आउट नहीं दिया। अंपायर रूठा क्या? <laughs> अंपायर रूठा, अंपायर रूठा। अंपायर बोला तुझे कितनी बार कहा है नॉनवेज मत खाया कर। सॉरी मैं नहीं खाता। अरे तो छे, तुम्हारे गले में हड्डी कैसे अटकी है? अ, हड्डी कहाँ अटकी? वो तो मेरी आवाज ही वैसी। आके निकल गए। अब उनके पीछे पीछे अमोल पालेकर आके किस तरह से अपील कर रहे देखिए।
सर, मेरे पिताजी कहा करते थे सर, गेंद तो बल्लेबाज के पीछे गड़ी हुई डंडी उखाड़ने के लिए होती है सर। मैंने अभी अभी गेंदबाजी की है सर, बोलिए आउट है या नहीं सर, आउट है या नहीं सर?
अंपायर बोला अ, एक बात बताओ अमोल पालेकर, क्या तुमने कभी किसी बैट्समैन को स्लेजिंग की है, गाली दी है?
कभी नहीं है सर।
वो तुम्हें सूट भी नहीं करता। तुम एक काम करो, तुम जाके आकाशवाणी में, अ, जो किसी एंकरिंग का काम पकड़ लो, जाओ। उसको भेज दिया बेचारे को, वो चले गए। अभी अमरीश पुरी आ रहे हैं।
श्याम श्याम शंभो, ह,
अंपायर, अभी अभी मैंने बॉलिंग की है। What's that? Umpire तुरंत आउट आउट आउट। ये देखकर मोगैम्बो खुश हुआ। <laughs> तो बाकी सभी कलाकारों ने अंपायर को पूछा, अंपायर अरे जब हमने अपील किया तो तुमने आउट नहीं दिया और इसने अपील करते आउट क्यों दिया? अंपायर बोला, भाई क्या बताऊं, क्या बताऊं, इसने मेरी बीवी बच्चों को किडनैप करके रखा है। वो बोला, मेरे अपील करने के बाद उंगली ऊपर उठा वरना सबको ऊपर उठा भेज दूंगा। Thank you guys. मैं ये सारे आपके जो है कमेंट्स देख रहा हूं, तो ये कमेंट्स सारे देख के अच्छा भी लगता है कि आप सारे लोग एंजॉय भी कर रहे हैं। तो चलिए, बहुत अच्छी बात है <clears throat> कि आप सारे लोग मिलकर यहाँ पे हंस रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। देखिए दोस्तों, कैसा है ना कि <clears throat> ये लॉकडाउन के वजह से हमें अपने घर पे ही रहना पड़ रहा है, राइट? और घर पे रहते हैं तो बीवी के साथ ज्यादा बातचीत होती है, ज्यादा बातचीत होती है तो हो सकता है कि बीवी के साथ थोड़ा सा झगड़ा भी हो जाए। लॉकडाउन में देखिए पति पत्नी में कैसे बातचीत चल रही थी। एक पत्नी ने अपने पति से कहा, सुनो जी, वो हमारे पड़ोस में जो शीला रहती है ना, वो, वो देखो हमेशा कितनी खुश रहती है, क्योंकि उसका पति, उसका पति उसे हमेशा फिल्म देखने ले जाता है और तुम हो कि ऐसा कभी करते ही नहीं हो। इस पे पति बोला, इसमें मेरी कोई गलती नहीं है, इसमें मेरी कोई गलती नहीं है। अब तक मैंने उसको चार बार पूछा था, उसने हमेशा मुझे इनकार कर दिया। ये सही स्टाइल चल रही है। एक पत्नी ने अपने पति से कहा, सुनो जी, वो आपने जो नया ड्राइवर रखा है ना, और उस ड्राइवर को तुरंत निकाल डालो, मैं दो बार मरते मरते बची, वो गाड़ी इतना रफ चलाता है, मैं दो बार मरते मरते बची, उसे तुम काम से निकाल डालो। तो इस पे पति ने पूछा, तुम दो बार मरते मरते बची? हाँ, मैं दो बार मरते मरते बची, उसे काम से निकाल डालो। पति बोला, तुम दो बार मरते मरते बची तो मुझे ऐसा लगता है कि उस ड्राइवर को एक और चांस दे के देखना चाहिए। एक बार, एक बार पति ने अपने पत्नी को छेड़ते हुए कहा, <clears throat> सुनो, राजा दशरथ के, राजा दशरथ के तीन बीवियां थी, तो मुझे ऐसा लगता है कि मुझे एक और शादी तो कर लेनी चाहिए। इस पे बीवी बोली, भूलो मत, भूलो मत कि द्रौपदी के पांच पति थे। ये सुन के पति बोला, अरे मैं पति हूं, मैं, मैं तो फैमिली का हेड हूं, मैं फैमिली का हेड हूं, मैं फैमिली का मुखिया हूं, मैं फैमिली का हेड हूं। इस पे पत्नी बोली, अगर तुम फैमिली के हेड हो तो मैं फैमिली की नेक हूं। और एक बात मत भूलो, जहां पे नेक मुड़ती है वहां पे हेड को भी मुड़ना ही पड़ता है।
तो दोस्तों इसलिए कहते हैं, जहाँ पे दाल गलती है, जहाँ पे दाल गलती है उसे प्रेशर कुकर कहते हैं, और जहाँ पे दाल बिल्कुल नहीं गलती उसे बीवी कहते हैं, बीवी कहते हैं, बीवी कहते हैं। थैंक यू। वेल यार, तो यस, आपके ये सारे कमेंट्स बता रहे हैं कि आप जो काफी एंजॉय भी कर रहे हो। चलो बहुत अच्छी बात है। मैं जो फिर से आप सबसे एक बात कहना चाहता हूँ दोस्तों, सॉरी, ये अचानक से आज हमारे पास जो पावर कट हुआ है, इसलिए मैं अपने लैपटॉप से ज्वाइन नहीं कर पाया, मैं अपने मोबाइल से कर रहा हूँ। तो <clears throat> हाँ जी, तो चलिए, <clears throat> वाह क्या कमेंट्स आ रहे हैं सर अपने बीवी, अरे सर बीवी से कौन झगड़ा करे। हाँ जी, आपका पावर बरकरार, हाँ यस यस सर, मेरा तो पावर बरकरार है, मेरा तो पावर बरकरार है, मैं तो अभी दो चार को पेल लूं उतना मेरे में पावर है। हाँ जी, तो चलिए दोस्तों <clears throat> आपको फिर से ले चलता हूँ हंसी के जमाने में। और अब जानते हैं कि एक, एक ऐसा बंदा है जो बिहार की जेल में है अभी फिलहाल, लेकिन एक जमाने में वो हम जैसे मिमिक्री आर्टिस्ट के, हम जैसे कॉमेडियंस के गले में बसा हुआ करता था। बोलिए कि वो कैरेक्टर कौन है, बोलिए वो कौन सा कैरेक्टर है जो फिलहाल बिहार की जेल में अटका पड़ा है, लेकिन एक जमाने में हम जैसे मिमिक्री आर्टिस्ट के गले में बसा हुआ करता था। बोलिए कौन?
आ, बिल्कुल सुशांत ने, रूपक ने, ये लालू बरबा।
लालू प्रसाद ऐसे कैरेक्टर हैं कि आ, एक बार बेचारे फोटो खरीदने के लिए फोटो की दुकान में चले गए और दुकान में जाने के बाद दुकानदार से पूछते हैं,
ए दुकान वाला, ये भगवान श्री राम का फोटो कितना में दिया है?
तो दुकानदार बोला सब सौ रुपए।
ए दुकान वाला, ये भगवान श्री कृष्ण का फोटो कितना में दिया है?
तो बोला साहब दो सौ रुपए।
ए दुकान वाला, ये विष्णु भगवान का कितना में दिया है?
वो बोला सब तीन सौ रुपए।
ए दुकान वाला, ये बंदर का फोटो कितना में दिया है?
तो दुकान वाला बोला साहब गौर से देखो, वो फोटो नहीं है, आईना है। ये लालू प्रसाद का खेल है। लालू प्रसाद यादव को किसी ने कहा, लालू जी आपके बिहार में, आपके बिहार में जो इतना पॉपुलेशन बढ़ता जा रहा है, तो इसलिए आप जो है बिहार के लोगों को कुछ अपील कीजिए कि इतना सारा पॉपुलेशन मत बढ़ाइए। तो, तो देखिए लालू प्रसाद यादव अपने स्टाइल से बिहारी लोगों को ये अपील कर रहे हैं कि।
आ, बिहार ये क्या चल रहा है? कितना पॉपुलेशन बढ़ाएगा बिहार का? बस इतना पॉपुलेशन बिहार का बढ़ाएगा तो क्या साथ हम सब बिहार से एक बात कहना चाहता हूँ, सबको सबको एक ही बच्चे को जन्म देना चाहिए। हम सब बिहार से कहता हूँ, बिहारी से कहता हूँ, सबको एक ही बच्चे को जन्म देना चाहिए हर साल।
ये लालू प्रसाद का अंदाज है। <clears throat> तो लालू प्रसाद यादव इतने खतरनाक खिलाड़ी है कि बस रे बस। और लालू प्रसाद यादव को जैसा आप जानते हैं इंग्लिश इंग्लिश का थोड़ा बहुत जो प्रॉब्लम है। तो जो लालू प्रसाद यादव को किसी ने कहा कि आपके बिहार में, आपके बिहार में बहुत सारे सुसाइड्स हो रहे हैं, बहुत सारी आत्महत्याएँ हो रही है, तो आप बिहारियों को बोलिए कि आप जो आत्महत्या मत करो। तो लालू प्रसाद यादव अपने स्टाइल से कैसे?
हाँ बस बस ये का आत्महत्या करना बस आत्महत्या करना पाप है। आत्महत्या बुजदिल लोग करता है, आत्महत्या डरपोक लोग करता है, आत्महत्या कायर लोग करता है। बस अगर करना ही है, अगर करना ही है तो सुसाइड कर लो।
ये लालू प्रसाद जी का अंदाज है। तो चलिए दोस्तों, तो अब एक काम करते हैं, मैं अभी I can I can mimic almost hundred different celebrities voices. So now चले कि yes, now I do one thing. आप जो मुझे ये सारी फरमाइश जो है चैट बॉक्स में डाल सकते हैं। हाँ जी, बताइए कि आपको किस बॉलीवुड एक्टर की आवाज सुनी है। आप जो मुझे चैट बॉक्स के जरिए आप ये सारी फरमाइश कर सकते हैं। ये देखिए, ये हमारे दीपक, ये हमारे दीपक भाई साहब तो मुझे लूटने पे तुले हैं। ये हमारे दीपक भाई साहब को दीपक तिजोरी का आवाज सुनना है। वाह क्या बात है दीपक भाई यार। अच्छा, अभी यहाँ पे आ, आ, एक फरमाइश किसी ने की थी और वो फरमाइश की थी सनी देओल की थी।
ओए ओए, तारीख पे तारीख तारीख पे तारीख तारीख पे तारीख तारीख पे तारीख मिल रही है। लॉकडाउन की खुलने, ये लॉकडाउन की तारीख मिल रही है ऑनर, लेकिन लॉकडाउन खुलने की तारीख कब मिलेगी? अगर किसी ने कुछ किया, यह ढाई किलो का हाथ जिस पे पड़ता है ना, आदमी उठता नहीं और जाता है और जाता है। हाँ जी, तो अभी फरमाइश किसी ने की थी कि अनिल कपूर वॉइस।
अरे शाबाश, अरे लड़कियाँ लड़कियाँ होती है, नासिक की हो या मुंबई के, पढ़ाने का तरीका आना चाहिए, समझे। वन टू का फोर
आवाज अंदाज पेश करूँगा। बोलिए और, और भी फरमाइश कीजिए। अच्छा, फरमाइश आई है हमारे आमिर खान साहब की। आइला हाय, अरे अपनी तो पाठशाला, अरे मस्ती की पाठशाला यार, आइला, अरे सक्सेस के पीछे मत भाग यार, अरे काबिल बन काबिल, फिर देख सक्सेस है ना झक मार के तेरे पास आएगी यार, आइला आ। अच्छा, फरमाइश है परेश रावल की।
ये बाबा टेंशन लेने का नहीं रे, टेंशन देने का भी नहीं। चलो राजू, ये सब तूने किया ना, मैं सब जानता हूँ, ये सब तूने किया। ये बाबा उठा ले रे, बाबा उठा ले, मेरे को नहीं रे बाबा, इस राजू को उठा ले, इस राजू को उठा ले।
हाँ जी, फरमाइश है तो बच्चन साहब की।
नमस्कार देवियों और सज्जनों, ऐसा है कि आज के इस SBY Academy के Wellness Camp में मैं आप सबका स्वागत करता हूँ। देखिए, ऐसा है कि Wellness Camp ऑर्गेनाइज करने के पीछे सिर्फ एक ही सोच थी कि जो लोग, जो लोग, जो लोग डिप्रेस फील कर रहा है, जो लोग, जो लोगों को अननेसेसरी टेंशन आ रही है, उनके लिए ये Wellness Camp है। भाई साहब आए सर, एक ऐसा है कि घर में आए प्रॉब्लम, बाहर आए प्रॉब्लम, अंदर बाहर आजू बाजू प्रॉब्लम ही problem. Don't worry, be happy. Corona हारेगा और देश जीतेगा, देश जीतेगा, देश जीतेगा।
हाँ जी, फरमाइश आई है शाहरुख खान की।
हार कर जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं। अरे यार, अम्मी जान कहती थी, अम्मी जान कहती थी कोई, कोई बीमारी छोटी नहीं होती और कोरोना से कोई बड़ी बीमारी नहीं होती। हार कर जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं और जो अपने घर पे बैठा रहे उसे समझदार कहते हैं।
थैंक यू। और भी फरमाइश कर सकते हैं आप।
Thank you thank you thank you ये आपके कमेंट्स भी जो देख के मुझे काफी अच्छा लग रहा है। जॉनी लीवर सर की मैं लूँगा, लेकिन शो के अंत में लूँगा, क्योंकि वो आवाज निकालने के बाद मेरी सारी आवाजें बंद हो जाती हैं। तो दोस्तों, अच्छा नाना पाटेकर की फरमाइशी है। अच्छा अच्छा एक बार ऐसा होता है कि नाना पाटेकर साहब अपने बीवी को जाके कहते हैं, नाना पाटेकर बीवी से कहते हैं, <laughs> अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है। ये सुन के बीवी बोलती हाँ तो मैंने कब कहा बुरा, ये अच्छा ही है। देख बीवी मेरी एक बात सुन, देख बीवी मेरी एक बात सुन, मैं भले ही काला हूँ, मैं भले ही काला हूँ लेकिन मुझे लड़का गोरा चाहिए, मैं भले ही काला हूँ लेकिन मुझे लड़का गोरा चाहिए। इस पे बीवी बोली देखो एक बात तय कर लो, एक तो लड़का गोरा होगा या फिर लड़का आपका होगा। Thank you. और भी आप बहुत सारी फरमाइशें कर सकते हैं। यस, मैं मैं बहुत सारी लिस्ट यहाँ पे लूँगा और मैं अंत तक आप सबको हंसाते हुए ही लेके जाने वाला हूँ, तो आप हमारे साथ यूँ ही बने रहिए क्योंकि हँसी की राइड यूँ ही चलती रहेगी। अच्छा एक काम करते हैं दोस्तों, अभी <clears throat> मैं एक काम करता हूँ, मैं अभी आपके सामने है ना non stop no fifty plus Bollywood actors की मैं आपके सामने मिमिक्री करने जा रहा हूँ। तो इसको स्टार्ट करते हैं अशोक कुमार से। और देखिए मैं, अच्छा मैं अभी एक काम करूँगा, मैं अभी ये जो सारी सिर्फ आवाजें निकालूँगा और आपको पहचानना है कि ये सारी आवाजें कौन सी है। लेकिन एक खासियत ये है कि मैं नॉन स्टॉप, मैं जो बिना रुके एक सांस में ये सारी फिफ्टी फिल्म स्टार्स की आवाजें आपके सामने पेश करूँगा। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप जो कमेंट्स में भी डालिएगा। स्टार्ट करते हैं अशोक कुमार से।
अरे बेटे, अरे रेलगाड़ी, अरे रेलगाड़ी मेरे दिल का इंजन बोले झुक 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 रेलगाड़ी। अरे बेटे, अरे बेटे ये कोरोना हारेगा और देश जीतेगा।
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। <laughs> मैं देवानंद हूँ, कोरोना हारेगा और देश जीतेगा। कमाल करते भाई, हमारी बीवी के पेट में दर्द है भाई, कोई गाड़ी रोको भाई, ये कोरोना हारेगा भाई और देश जीतेगा, कोरोना हारेगा देश जीतेगा।
I am lion, सारा शहर मुझे लॉयन के नाम से जानता है। कोरोना हारेगा और देश जीतेगा। सुनो बरखुरदार, हम बोलेगा तो बोलोगे के बोलता है, लेकिन हम बोलेगा जरूर बोलेगा, कोरोना हारेगा और देश जीतेगा।
हम राजकुमार हैं, हमको मिटा सके उस जमाने में दम नहीं, जमाना हमसे है, हम जमाने से नहीं समझे जानी।
अमा मियाँ यहीं मिलेंगे, इतनी जल्दी पर्दा नहीं गिरने दूँगा। सर जो तेरा चकराए तो दिल आजा प्यारे पास हमारे काहे घबराए।
डैडी कमाल कर दे डैडी कमाल कर दे डैडी विजय साहब जो कहता है वो करके दिखाता है। विजय साहब बहुत कमाल है कमान कमान।
कसम अगर किसी ने अगर किसी ने मेरे बच्चों की आने वाली फ़िल्में नहीं देखी तो मैं खुद जाऊँगा गिर जाऊँगा मर जाऊँगा समझे?
अरे भैया कैसी बातें कर रहे हो? अरे बाबा हम उखाड़िए।
ओहो हम अंग्रेज़ों के जमाने के जेलर है हा आज है इधर आज है उधर बाकी मेरे पीछे आओ हा
तुम गब्बर को नहीं मारोगे तो उसे पकड़कर मेरे हवाले करोगे। ये वादा मुझे तुम्हारे दोस्त जय ने किया था।
आ, क्या समझ के आए कि सरदार खुश होगा? शाबाशी देगा। हाँ यहाँ से पचास पचास कोस दूर गाँव में जब बच्चा रोता है हाँ।
मेरो देखो ऐसा कि भाई साहब आए।
रिश्ते में तो हम तुम्हारे बाप होते हैं नाम है शही शाही
शाबाश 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 शंभो। Wellness Camp में आकर हर कोई खुश हुआ।
आओ मैं तो एक नन्ना सा प्याला सा मुन्ना सा किधर है? मैं तो तुमसे कितने बाल करता हूँ कि मुझे ललिता के पास जाना है ललित के पास जाना है मुझे उससे प्यार करना है। आओ ललिता बैटमैन मुझे तो सपना के साथ पानी पूरी खाने क्योंकि जीवन का मज़ा खट्टे में है बैटमैन।
ये सर्किट अरे अपन को बापू दिखता है। अरे अपन को बापू ने बोला है कि किसी ने एक गाल पे चिपकाने पे साला दूसरा गाल आगे करने का लेकिन दूसरे गाल पे चिपकाने पे क्या करना चाहिए? ये बापू ने नहीं बोला रे। हे हे हे
वाह भाई ने बोला भाई को वापस दिखता है तो भाई को वापस दिखता है भाई भाई जो कहता है वो करके दिखाता है भाई। हाय जो मैं बोलता हूँ वो मैं करता हूँ जो मैं नहीं बोलता हूँ वो मैं डेफिनेटली करता हूँ। अंजलि तुम किसी और के हो जाओ ये मैं और नहीं सोने दूँगा और मैं तुझे बोल जाऊँ ये हो नहीं सकता।
हमारा एक बार जो मैंने किसी से कमिटमेंट कर दी तो उसके बाद तो मैं खुद की भी नहीं सुनता। और दो पैक पी लिए तो मैं अपने आप की भी नहीं सुनता, समझे?
<laughs> अरे कमाल करो यार। अरे मैं तो रास्ते से जा रहा था यार। अरे मैं तो भेलपूरी खा रहा था यार। आपको मिर्ची लगी तो मैं क्या करूँ? <laughs> और हाँ अबे इंटुकले मिंटुकले निकल ले इधर से। बजा रही अंडी बार बार बजा ली घंटी, पश्चिम को पलट के निकल ले यार। <laughs> क्यों भैया?
अरे यार मोमबत्ती इसलिए जाने दिया, समझा? मोमबत्ती इसलिए जाने दिया बे। अगर जिद होती तो अपने बाव में होती, समझ गए भैया? बाव में होती, आ क्या होती? बाव में होती आ।
मैं पैसे के लिए इतना सब कुछ कर सकता हूँ। तो सोच, मैं अपने प्यार के लिए क्या नहीं कर सकता। मेरी ज़िंदगी में सिर्फ़ एक ही बात।
मार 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 या मार मार मार।
ऐसे कैसे कह सकते हैं यार तुम? क्योंकि साइलेंट हो जा, वरना मुझे वायलेंट होना पड़ेगा।
हाय बाईस से पढ़ाई, पच्चीस पे नौकरी, छब्बीस पे छोकरी, तीस पे बच्चे, साठ पे रिटायरमेंट और फिर इंतज़ार, मौत का इंतज़ार। पुट ऐसी घटी पटी ज़िंदगी मुझे नहीं जीना। मैं लाइफ में दौड़ना चाहता हूँ, उड़ना चाहता हूँ, गिरना भी चाहता हूँ, लेकिन लाइफ में रुकना नहीं चाहता। लाइफ में रुकना नहीं ओ या या, ओ या या, ओ या या।
चीता की चाल, बाज की नज़र और बाजीराव की तलवार पे कभी संदेह नहीं करते, कभी भी मात दे सकती है। रिश्ता निशाना नहीं चुका रे, रिश्ता बीच में आ गया। ये कलयुग है, कलयुग। यहाँ लोग एक ही मकसद के लिए जीते हैं, अपने मकसद के लिए।
राजा की इज़्ज़त कोई सौंदर्य साबुन की टिकिया की तरह नहीं है जो तू किस किस के धो धो के फेंक देगा, समझे? कैसी है तू? सिंगल है क्या?
अबे छोटे छोटे बच्चा रे। चलिए कुछ कुछ जो है पॉलिटिशियंस की वॉइसेस आपके सामने पेश करता हूँ। <clears throat> हमारे मोदी साहब हैं, तो हमारे मोदी साहब ने एक बार कहा,
प्यारे भाई और बहनों, क्या आपको चाय पीनी है? आपको चाय पीनी है? चाय पीनी है क्या नहीं पीनी है?
और लोगों ने कहा पीनी है ना।
चाय बनाने के लिए ये बर्तन को गैस पे रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए? तो लोगों ने कहा रखना चाहिए। अब ये पतीले में पानी डालना चाहिए या नहीं डालना चाहिए?
हाँ डालना चाहिए, डाल दिया।
आप पानी में दूध डालना चाहिए या नहीं डालना चाहिए?
बोला डालना चाहिए, डाल दिया।
अब चाय पत्ती डालना चाहिए या नहीं डालना चाहिए?
बोले डाल दो, डाल दिया।
शक्कर डालना चाहिए या नहीं? हाँ, शक्कर भी डाल दिया। <clears throat> दस पंद्रह मिनट बाद, <clears throat> दस पंद्रह मिनट बाद सारे लोगों ने पूछा, मोदी जी कि क्या अब चाय बन गई? इस पे मोदी जी ने कहा, मुझे माफ करना देशवासियों, मैं गैस, मैं गैस चलाना भूल गया था। तो ये सारी, ये सारी चीजें हैं।
अमित, मेरे में और दीपिका पादुकोण में एक सिमिलरिटी है। बोले क्या? मेरे और दीपिका पादुकोण में एक सिमिलरिटी है। तो मैंने पूछा अच्छा, तो मैंने पूछा क्या सिमिलरिटी है? तो बोला वो भी मुझे कभी कॉल नहीं करती और मैं भी उसे कभी कॉल नहीं करता।
ता एक बार बेचारा तेल का डब्बा खरीदने के लिए किराना दुकान चला गया, ग्रोसरी शॉप चला गया और दुकानदार से कहता है
कि मुझे पांच लीटर का डब्बा दो। और दुकानदार ने पांच लीटर का डब्बा दे दिया तेल का। और, और ये कहता है आप जो इसके साथ फ्री में है वो दो। तो दुकानदार ने बोला भाई इसके साथ कुछ भी फ्री नहीं है, झूठ मत बोलो, इसके साथ जो फ्री है वो दो। इस पे दुकानदार ने फिर समझाया भाई इसके साथ कुछ भी फ्री नहीं है, झूठ मत बोलो, ये देखो इसके ऊपर लिखा है कोलेस्ट्रॉल फ्री। वो बेचारा इतना अजीब है। <clears throat> आ, जो लॉकडाउन खत्म होने के बाद उसकी बीवी ने उससे कहा कि यार लॉकडाउन तो अभी खत्म हुआ है, अभी आप मुझे कहीं घुमाने ले चलो। तो दोस्तों पता ही है बीवी को घुमाने लेके कहाँ गया? शमशान घाट पे गया। वहां पे जाने के बाद बीवी बोले यार तुम यहाँ क्या लाए हो? तो कहता है पगली, यहाँ आने के लिए लोगों को मरना पड़ता है और मैं तो तुझे जीते जी यहाँ पे लाया हूँ। एक बार बेचारा डॉक्टर के पास चला गया और डॉक्टर से कहता है डॉक्टर साहब आज एक बहुत प्रॉब्लम हुआ। तो डॉक्टर ने पूछा क्या प्रॉब्लम हुआ? आज मैंने, आज मैंने अपने घर की की जो होती ना चाबी, वो चाबी को गलती से निगल लिया। आई स्वालोड द की। तो डॉक्टर ने पूछा कब? तो बोलता एक महीना पहले।
डॉक्टर ने पूछा, एक महीना पहले? बोला हाँ एक महीना पहले। अरे भाई तो एक महीने तक क्या कर रहे थे? ये बोला, साहब डुप्लीकेट चाबी थी ना, उसका इस्तेमाल कर रहा था। आज वो डुप्लीकेट चाबी गुम गई, इसलिए आया हूँ। तो डॉक्टर ने कहा, भाई ऑपरेशन करना पड़ेगा। डॉक्टर ने ऑपरेशन किया और चाबी तो बाहर निकाला, लेकिन दूसरे दिन डॉक्टर के ध्यान में आया कि ऑपरेशन करते वक्त ग्लोव्स ग्लोव्स पेट में रह गए। तो दूसरे दिन फिर से कहा, <clears throat> भाई आज तुम्हारा फिर से ऑपरेशन करना पड़ेगा। बोले क्यों? क्योंकि यार ऑपरेशन करते वक्त थोड़े मेरे ग्लोव्स तुम्हारे पेट में रहेंगे। तो कहता क्या है डॉक्टर साहब, कहाँ वो ग्लोव्स के लिए फिर मेरा ऑपरेशन करोगे, हैं? ये लो दो हज़ार रुपए और इससे नए हैंड ग्लोव्स खरीद लो। स्टाइल अलग अलग तरीके होते हैं। आ, एक बार मैं और वो हम दोनों कहीं घूमने जा रहे थे, तो मैंने उससे पूछा, यार वो जो सामने जो कुत्ता है ना, तो क्या तू बता सकता है कि वो कुत्ता है या कुत्ती है? तो बोला, यार कितना आसान तरीका है यार। वो बोला, पत्थर उठा मार, भागा तो कुत्ता, भागी तो कुत्ती। मैंने सर बढ़ा लिया यार। तो कहता यार अरे यार कुत्ते से एक बात ध्यान में आया। तो मैंने पूछा क्या? आज मैंने अपने कुत्ते से बदला ले लिया। बोले क्या? आज मैंने अपने कुत्ते से बदला ले लिया। तो मैंने पूछा कैसे? बोले यार जब भी मैं खाना खाने बैठता हूं ना, वो आके मेरे मुंह में थाली थाली में मुंह मारता है। आज मैंने उससे बदला लिया, आज मैंने उसके बर्तन की सारी पेडिग्री खा ली। ऐसे ऐसे चीजें दोस्तों, और देखिए ऐसे ऐसे थोड़े कैरेक्टर्स हमें मिलते हैं कि बस रे बस। <clears throat> अच्छा, एक आ, एक कैरेक्टर ऐसा कौन सा है बताइए कि जिसको वो आ, वो बेचारा एक ही ऐसा कैरेक्टर है पूरे देश में कि जिसको जोर जोर से चिल्ला चिल्ला कर जो है बोलने की <clears throat> बोलने का नो जो परमिशन मिला है, और वो बंदा इतना जोर जोर से बोलता है कि बस रे बस, और जब भी जोर जोर से बोलता है तभी उसकी बात लोग सुनते हैं। बोलिए ऐसा कौन सा कैरेक्टर बताइए। अर्नब गोस्वामी, राइट। एक ऐसा कैरेक्टर है बेचारा अर्नब गोस्वामी के बस रे बस। Nation wants to know what is going on. कहाँ है सलमान मुझे बताओ, कहाँ है शाहरुख मुझे बताओ। यार ऐसा ऐसा बात करता है जैसा शाहरुख को और सलमान को इसने अपने काम पे रख दिया हो। तो अर्नब गोस्वामी का ये जोर जोर से चिल्ला चिल्ला के बात करना, ये आ, एक सब्जी बेचने वाले ने, आ, एक ग्रोसरी आ, एक ग्रोसरी सेलर ने ये देख लिया कि यार अर्नब गोस्वामी जोरों से बोलता है तो लोग उसकी बात इंटरेस्ट से सुनते हैं। तो बेचारा सब्जी बेचने वाला वो अर्नब की स्टाइल में सब्जी बेच रहा है। देखिए
Nation wants to buy, nation wants to buy this tomato, nation wants to buy this spinach, nation wants to buy this methi, आलू, गोभी, nation wants to buy दस रुपए किलो टमाटो, बीस रुपए किलो आलू।
आ, एक बंदा खरीदने चला गया, बोला आ, एक किलो टमाटो देना,
ये लो।
वो, वो आदमी बोला यार आ, इस टमाटो के साथ थोड़ा सा धनिया भी देना, धनिया धनिया। तो चिढ़ गया,
क्या देखा भाई और बहनों, ये देशवासी दूसरे देशवासी को लूटने की कोशिश कर रहा है, धनिया मुझसे मुफ्त फुकट मांग रहा है, मैं जब धनिया लाता हूँ तब सामने वाले को पैसे देना पड़ता है और ये मुझे फुकट में धनिया मांग रहे हैं। नेशन वांट्स टू नो, ये गद्दार है, ये गद्दार है।
आदमी बोला भाई भाई ये तेरा धनिया ले, ये तेरा टमाटर ले, और ये ब्लैंक चेक ले, और ये ब्लैंक चेक ले, इसमें जो अमाउंट भरना है भर, और धनिया का पूरा खेत खरीद ले। ऐसे ऐसे कैरेक्टर दोस्तों हमें भी जो देखने मिलते हैं। अच्छा बताइए कि आजकल ऐसा कौन सा बुक है जो आजकल बहुत ही जो फेमस है, बताइए। हाँ जी, कमेंट्स में बताइए कि आ, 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 एक बुक है जो बहुत ही फेमस चल रहा है, बहुत ही पॉपुलर बुक है, बहुत ही पॉपुलर बुक है, बताइए कौन सा बुक है वो? फेसबुक। फेसबुक इतना पॉपुलर चल रहा है कि <clears throat> आजकल ऐसा कौन सा बुक है जो बहुत सबसे ज्यादा फेमस है, तो वो बुक है फेसबुक। वो, आ, उस बुक का नाम है फेसबुक। हर एक इंसान का फेसबुक पे अकाउंट है, जिसका बैंक में भी सेविंग अकाउंट नहीं है उस बंदे का भी फेसबुक पे अकाउंट है। और एक चीज मैंने ऑब्जर्व की है, जो, जो लोग गुड लुकिंग जो होते हैं ना, खूबसूरत दिखते हैं, वो लोग जो फेसबुक पे जो खुद की फोटो एज ए डीपी करके सेट कर देते हैं। और जो लोग बहुत ही खूबसूरत होते हैं, जैसे मेरे जैसे, हम लोग कभी अपना फोटो फेसबुक पे डीपी पे कभी सेट नहीं करते ना, हम अपने फोटो कभी सेट नहीं करते, हम बॉलीवुड एक्टर्स की सेट करते हैं अपनी जगह, शाहरुख खान, सलमान खान, अमिताभ बच्चन, या, या फिर किसी जो सिनिक पिक, जो मस्त जो सीन सीनरी का पिक डालेंगे, लेकिन खुद का फोटो नहीं डालेंगे, क्योंकि हमें खुद की शक्ल पे यकीन ही नहीं है। हर कोई बंदा फेसबुक पे अपना फोटो अपलोड करता है, हर कोई बंदा अपना फोटो फेसबुक पे अपलोड करता है कि जैसे फेसबुक इसके बाप का नौकर है, इसको लाइक्स और कमेंट्स दिलाने के लिए। और ऑफ कोर्स लड़कियाँ, लड़कियाँ अब फेसबुक पे फोटो अपलोड करने में बिल्कुल पीछे नहीं है। और जो, एक जो उनकी टिपिकल पोज है लड़कियों की, बताइए कौन सी?
ये तो पोज होनी होनी है। और दोस्तों सेल्फी ये चीज किसने ढूंढ के निकाला उसको उधर ही पकड़ के मारो। हर कोई बंदा सेल्फी लेता है और, और जो सेल्फी लेने में लड़कियां तो बिल्कुल पीछे नहीं, और जो लड़कियों की एक टिपिकल पोज, मुंह इधर है मुंह इधर है, फिर भी सेल्फी। देखिए जब भी कोई खूबसूरत लड़की ए, अपना फोटो फेसबुक पे अपलोड करती है, नीचे कमेंट्स भी कितने अच्छे अच्छे आते हैं। देखिए <clears throat> लुकिंग सो नाइस, इसके सामने दस ओ लगा देते हैं। ए, ए, अभी पता नहीं इससे किस टाइप की फीलिंग बढ़ती है। और हम लड़के, हम लड़के ऑस्ट्रेलिया के बीच का भी फोटो डाल दिए तो नीचे कमेंट्स कैसे आता है, ऑस्ट्रेलिया तेरा बाप गया था क्या? अरे जुहू चौपाटी का फोटो है, जुहू चौपाटी का। जेंडर डिफरेंस कर देते हैं, जेंडर डिफरेंस। और फेसबुक दोस्तों लाइव है, फेसबुक लाइव एक ऐसा ऑप्शन है, <clears throat> हर कोई फेसबुक लाइव पे आता है और वो मेरे ख्याल से जो दुनिया वालों को बताना चाहता है कि I am still alive, so that's why I have come on Facebook live. तो लोग जैसे फेसबुक लाइव आते हैं तो देखिए उनके डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के देखिए एक्सप्रेशंस कैसे करते हैं। Uh, hi guys, uh, mm, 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 uh, mm, mm, I, I'm in, um, no, I'm in Grand Hyatt. As you can see, the atmosphere over here is, is, uh, is wonderful, as you can see over here. And I've just come here to attend a meeting, attend a ceremony. इतना मुंह, आ, इतना मुंह टेढ़ा मेढ़ा टेढ़ा मेढ़ा करते हैं कि जैसे कि इनकी कंपटीशन the great Jim Carrey से है। और इनके ये ऐसे एक्सप्रेशन देख के मुझे ऐसा लगता है यार ये दूसरे पे मेहरबानी कर रहा है बेचारा आके। तो ये तो कमाल दोस्तों फेसबुक का था। <clears throat> तो चले हम अभी देखिए लॉकडाउन में आ, एक सिचुएशन ऐसा है कि आ, एक ऐसा कौन सा बिजनेस है बोलिए जो लॉकडाउन में जो बहुत ही जोरों में चल रहा है, बहुत जोरों में चल रहा है, बोलिए कौन सा बिजनेस? नहीं नहीं, मैं हॉस्पिटल्स की बात नहीं कर रहा, हॉस्पिटल के अलावा ऐसा कौन सा बिजनेस है? स्विगी और जोमैटो। लॉकडाउन से पहले जब भी मैं अपने बेटे से पूछा करता था कि बेटा तुझे बड़ा होके क्या बनना है, तो, तो वो बोला करता था कि मुझे डॉक्टर बनना है, मुझे इंजीनियर बनना है। आजकल मैं उसको पूछता हूँ बेटा तुझे बड़ा होके क्या बनना है, तो कहता है मुझे स्विगी और जोमेटो का डिलीवरी बॉय बनना है। बोले क्या? हाँ, क्योंकि आज के तारीख पे वो एक ही बंदा ऐसा है जो कहीं भी सर उठा के और सीना तान के कहीं भी घूम सकता है। और एक आप हो, और एक आप हो कि पुलिस के डंडे से डर के।
घर पे बैठे हुए। स्विगी जोमेटो को असर देखिए हर एक घर में हुआ है। तो पहले तो पहले हमारी पड़ोसन जो है मेरी बीवी से पूछा करती थी, भाभी जी आज अपने नाश्ते में क्या स्पेशल बनाया है? आजकल पूछती है, भाभी जी आजकल आप स्पेशल में क्या मंगवाया है? मंगवाया है वह जैसा बिल इसका बाप ही देने वाला है। तो एक दिन मेरी बीवी सुबह से मेरे से इतनी मीठी मीठी बात कर रही थी, आ, इतना मस्का लगा रही थी, तो यार मुझे दोपहर में जाके पता चला कि वो इतना बटर क्यों लगा रही थी, क्योंकि उसको बटर रोटी और पनीर बटर मसाला मंगवाना था। तो ऑब्वियसली मैंने मंगवाया, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से घर में ही रहना पड़ रहा है और पानी में रह के मगरमच्छ से बैर कौन ले, तो मैंने मंगवाया। दूसरे दिन फिर भी बोली, सुनो ना, आज, आज पिज्जा मंगवाते हैं। ऑब्वियसली मैंने मंगवाया, क्योंकि पानी में रह के मगरमच्छ से बैर कौन ले। फिर तीसरे दिन बोली, आज, आज बिरयानी मंगाते हैं, चिकन बिरयानी। तो ऑब्वियसली मैंने मंगवाई। तो लेकिन मुझे तब बुरा लगा कि जब वो बिरयानी मेरी खा रही थी और याद सल्लू को कर रही थी। बोले सल्लू को भी बहुत बिरयानी पसंद है। और फिर, और फिर चौथे दिन उसने कहा, आज क्या स्पेशल मंगाओगे? तो मैंने कहा जहर मंगवाऊंगा, जहर। तो बोली वो तो तुम्हारे लिए, लिए वो तो तुम्हारे लिए, लेकिन मेरे लिए कुछ अलग मंगाओ। मैंने कहा बंद करो ये रोज रोज का नाटक, अभी आपसे कुछ नहीं मांगूंगा। ऐसे तो कहती नो प्रॉब्लम, आज मैं मंगवाती हूँ, क्योंकि मैं भी तो जो वर्किंग लेडी हूं ना, आज मैं मंगवाती हूँ। तो दोस्तों उसने अपना मोबाइल उठाया, अपने मोबाइल से ढेर सारे फूड आइटम्स ऑर्डर करना शुरू किया। और मैं सोचता रहा यार ये इतने ऑर्डर्स मंगवा रही है कि क्या कोई लंगर बट रहा है। और उसने ढेर सारे आइटम्स मंगवाए और कुछ देर बाद डिलीवरी बॉय का मुझे फोन आया, बोले साहब ये आप नीचे आओ। तो मैंने कहा भाई तू ऊपर आ जा, हमारे सोसाइटी में इसको किसी को भी कोरोना नहीं हुआ है। तो बोला लेकिन मेरे आने की वजह से हुआ तो। बोले क्या? बोले हमें परमिशन नहीं है, नीचे आओ। तो मैं नीचे आया और मैंने उससे कहा भाई ये सारे फूड आइटम्स फ्रेश है ना? तो उसने कहा क्या साहब फ्रेश भी है और डेलिशियस भी है। मैंने पूछा डेलिशियस है? तो भाई तुझे कैसे पता डेलिशियस है? क्या साहब आपने वो, वो वाली न्यूज नहीं पढ़ी क्या? हम लोग आने से पहले थोड़ा बहुत चक्के लेते हैं। बोले क्या? नहीं मजाक कर रहा हूं। तो सारी ढेर सारी चीजें मैं लेके ऊपर आया और मैं और मेरी बीवी दोनों ने काफी मजे से खाया। तो मेरी बीवी कहती है देखो अगर मैं तुम्हें एक बात बोलूं तो तुम गुस्सा नहीं होगे ना? तो मैंने कहा यार मैं क्यों गुस्सा होऊंगा, ये सारी चीजें, ये सारी चीजें तूने मंगवाया है, तूने मुझे अच्छी सी पार्टी दी है, ट्रीट दिया है। तो कहती है हाँ वो तो सारे आइटम्स मैंने अपने मोबाइल से ही मंगवाए थे, लेकिन इसका बिल पेमेंट मैंने आपके क्रेडिट कार्ड से ऑनलाइन किया था।
तो बोली प्लीज आप जो नाराज मत हो। तो मैंने कहा नहीं नहीं, अरे मैं क्यों नाराज होऊँगा, क्योंकि इससे पहले जो तीन दिन का जो पार्सल मैंने मंगवाया था उसका बिल मैंने तुम्हारे क्रेडिट कार्ड से ऑनलाइन किया था। इसको कहते हैं दोस्तों जैसे का तैसा। <laughs> Well, thank you. And yes, I mean now I am going to perform the puppet show that is called the ventriloquism art for you. तो मैं सिर्फ आ, एक ही मिनट का ब्रेक चाहूँगा। आ, एक मिनट में मैं यूँ गया और अपना पपेट लेकर यूँ आया। Thank you very much, only one minute. तो जो युक्ति जी, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि सिर्फ आ, आ, एक मिनट आप जो मोर्चा संभालें, और मैं यूँ गया और यूँ पपेट लेके आया। Thank you.
Ji, thank you, thank you so much Amit. And मैं ये कहना चाहूँगी कि हंसना जितना आसान है, हंसाना उतना ही मुश्किल है। एक इंसान को इतना सब बोलना और बोलते जाना और हम सबसे कनेक्ट होना बिना हमें देखे, बिना हमें जाने, एक अपने आप में बहुत बड़ा टैलेंट है। So guys, thank you so much for encouraging him with your comments. I have been watching the comments and enjoying, enjoying the show and everything that Amit has put together. But ये Wellness Camp में जो मुझे रियलाइज हो रहा है in, in my entire experience is it's been just one and a half days. We started yesterday and we will go on till 26th. But wellness, as much as you know, gets infa- uh, impacted by external factors, can only be taken care internally, isn't it? If we do a few things right, then we don't really have to worry about what can change in the external world. And that is the whole meaning and understanding of spirituality. When we talk about being spiritual, it's about connecting with your core, connecting with yourself, and bringing that ability to hold the fort no matter what happens outside. तो ये हंसना हंसाना एक एक्सपीरियंस है, लेकिन लाइफ में जो अप्स एंड डाउन्स है उसको हैंडल करने के लिए वो कोर, वो Strength, वो अंदर की स्पिरिचुअल पावर को प्रैक्टिस करना और उसको एनहांस करना हम सबके लिए बहुत ही ज़रूरी है। So since we have some time, I want to share with you something that we do at SBY Academy and we offer to, uh, our leaders, whether you are corporate executives or you are business owners, you're running your own business. We have a flagship program on spiritual leadership. It is the only program in the whole country that brings spirituality and leadership together. You would have seen a lot of spiritual programs, you would have seen a lot of leadership programs, but merging them together is something that we have never seen before. So do visit our website, sbyacademy.in, and look out for this course called ULM, Upskilling Leadership Mastery. This is a live spiritual leadership course that I want you to consider. We will start the new batch in August. Watch out this space. I'll be sharing a lot more information. And Amit is back with a very, very cute character. Amit, welcome back. ये कौन है आपके साथ?
<clears throat> Hi everybody. Yes, मैं पहले अकेला था, अब ये मेरे साथ मेरा पार्टनर भी है।
Business partner, business partner, I am not
लाइफ पार्टनर।
हाँ भाई, तो मैंने कहा कहा तू मेरा लाइफ पार्टनर है, तू तो मेरा बिजनेस पार्टनर ही है।
हाँ, और तुझ जैसे को लाइफ पार्टनर बनाने के लिए मैं इतना बेवकूफ नहीं हूँ।
क्या?
<laughs>
तो दोस्तों, who says a monkey can't speak, ऐसा कौन कहता है कि मंकी बोल नहीं सकता है? ये मेरे पास मंकी है, ये बहुत अच्छी तरह से बोल भी सकता है और गाना भी गा सकता है। ये मेरे पास क्या है? मंकी।
ए, मंकी किसे बोला रे? मंकी किसे बोला?
अरे यार तू मंकी है तो मैं जो मंकी तुझे ही कहूंगा ना।
मैं मंकी नहीं हूँ।
अगर तू मंकी नहीं है तो यहाँ पे तेरे अलावा कौन मंकी है?
आईने में देख पता चलेगा।
क्या?
अरे मैं मजाक कर रहा था, हम दोनों बड़े अच्छे दोस्त हैं।
हम दोनों अच्छे बड़े अच्छे दोस्त हैं, वाह, जैसे
बड़े अच्छे दोस्त हैं, जैसे इंडिया और चाइना, मोदी जी और जिनपिंग।
ओके चलो एक बात बताओ कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो?
तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो?
मैं तो यहाँ पे शो परफॉर्म कर रहा हूँ।
तो मैं क्या तेरे बालों में से जुआ निकाल रहा हूँ? मैं भी शो परफॉर्म कर रहा हूँ।
ओके ओके, नाइस नाइस। तो ऐसे बोलो कि good morning ladies and gentleman.
Good morning ladies and ladies.
ऐसे बोलना है, good morning ladies and gentleman.
Good morning ladies and ladies.
Ladies and gentleman.
Good morning ladies and ladies.
अबे जेंटलमैन बोलना।
Not interested.
अच्छा ऐसे बोलो कि नमस्ते भाइयों और बहनों।
नमस्ते भाइयों और इसकी बहनों।
ओके एक बात बताओ कि तुम सबको अपना नाम बताओ।
इंग्लिश में बताओ।
वाह, इंग्लिश में बताओगे? बताओ।
Beautiful red underwear.
क्या?
Beautiful red underwear.
अरे मैंने मैंने कलर नहीं पूछा, मैंने तेरा नाम पूछा।
तो मैंने नाम ही बताया, ब्यूटीफुल रेड अंडरवियर।
यार ये कैसे नाम है?
अब मेरा नाम हिंदी में बताओ।
ओके हिंदी में बताओ।
सुंदर लाल चड्ढा। इंग्लिश में ब्यूटीफुल रेड अंडरवियर, हिंदी में सुंदर लाल चड्ढा।
क्या? ओके अच्छा एक बात बताओ कि तुम क्या करते हो?
एचडीएफसी में जॉब करता हूँ।
अच्छा एचडीएफसी में जॉब करते हो, दैट्स ग्रेट। लेकिन जो कौन सी ब्रांच में जॉब करते हो?
हमारी ब्रांच नहीं है, एक ही हेड ऑफिस है।
ऐसे कैसे हो सकता है यार, एचडीएफसी के तो हर शहर में कितने ब्रांचेस है।
अरे मैं एचडीएफसी बैंक की बात नहीं कर रहा हूँ।
फिर
एचडीएफसी हरिभाऊ धोंडीबा फरसान सेंटर।
मतलब यार कमाल है। अच्छा एक बात बताओ, क्या तुम्हें गर्लफ्रेंड है?
हाँ गर्लफ्रेंड है।
वाह तो तुमने अपने गर्लफ्रेंड को किस तरह से प्रपोज किया?
गाना गा के
गाना गा के प्रपोज किया? क्या बात है, कौन सा गाना गाया?
झलक दिखला जा, झलक दिखला जा, झलक दिखला जा, झलक दिखला जा।
वाह तो इस पे उसने क्या जवाब दिया?
उसने हाथ में सैंडल उठाई और बोली, एक बार आजा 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 आजा, एक बार आजा।
यानी जहाँ भी चांस मारता है, वहाँ पे बेचारा हार ही जाता है, राइट?
हाँ हाँ हार ही जाता हूँ।
ओके अच्छा एक बात बता, क्या तू शादीशुदा है?
नहीं,
क्यों?
क्योंकि मैं सलमान खान का फ़ैन हूँ।
तो क्या हुआ?
जब तक सलमान शादी नहीं करेगा, मैं भी नहीं करूँगा।
अगर सलमान खान ने आखिर तक शादी नहीं की तो?
हाँ, मैं कैटरीना कैफ से शादी कर लूँगा।
कैटरीना कैफ कैटरीना कैफ तुझ जैसे बंदर से कैसे शादी करेगी?
जैसे ऐश्वर्या राय ने अभिषेक बच्चन से की।
अच्छा अरे अभी तुम्हें सच सच बता कि क्या तू शादीशुदा है?
मेरी सौ बीवियाँ हैं।
सौ बीवियाँ हैं तेरी?
हाँ सौ बीवियाँ हैं।
और बच्चे कितने?
दो सौ।
दो सौ बच्चे।
कम है क्या? अभी तो मैं जवान न हूँ, अभी तो मैं जवान न हूँ, अभी तो।
लेकिन दो सौ बच्चे कैसे?
क्योंकि शादी के बाद हनीमून के लिए मैकडोनाल्ड रेस्टोरेंट गया था।
यार कहाँ गया था?
मैकडोनाल्ड रेस्टोरेंट।
यार मैकडोनल्ड रेस्टोरेंट लोग यार पिज्जा खाने के लिए जाते हैं यार तो हनीमून के लिए चला गया।
यस।
भाई लेकिन ऐसा क्यों?
उसके पीछे एक लॉजिक है,
लेकिन क्या लॉजिक है?
क्योंकि वहाँ डिलीवरी आधे घंटे में होती है ना, इसलिए।
क्या लॉजिक है यार, क्या लॉजिक है? वाह यानी कि पिज्जा हट में पिज्जा की डिलीवरी आधे घंटे के अंदर होती है, इसलिए तू वहाँ पे हनीमून के लिए चला गया।
यस।
टेरिफिक। <clears throat> अच्छा एक बात बताओ कि तुम्हें बच्चे कितने?
दो सौ।
200 बच्चे?
कम है क्या? अभी तो मैं जवान न हूँ, अभी तो मैं जवान न हूँ।
लेकिन 200 बच्चे कैसे?
क्योंकि वही तो कहा था ना मैंने, क्योंकि मैंने वहाँ पे गया था तो तू ये सारी चीजें पूछ रहा है पूछ रहा है।
ओके तो एक बात बता कि तेरी बीवी कैसी है?
मैं घर जाने तक वो बिल्कुल खाना नहीं खाती।
वाह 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 यानी कि वो खाने पे तेरी राह देखती है।
ऐसा नहीं, मैं घर जाता हूँ, खाना पकाता हूँ, फिर वो खाती है।
फिर
यार कमाल करते हो यार। <laughs> अच्छा एक बात मुझे बताओ <clears throat> कि आ, इंसान यानी पुरुष तो पुरुष कौन होता है?
क्या बात तुझे बताऊँ? हाँ हाँ। शादी के पहले पुरुष मेल यानी कि स्पाइडरमैन होता है।
स्पाइडरमैन क्यों?
इधर से उधर, इधर से उधर भटकते रहता है।
और शादी के दिन?
ही मैन
और शादी के बाद?
जेंटलमैन और बीवी खूबसूरत हो तो उम्र भर वॉचमैन।
वॉचमैन क्यों?
कौन देख रहा है अपनी?
ओके तो अच्छा तो एक बात अभी ब, ब, मुझे बताओ कि
अरे नहीं नहीं, अभी मुझे जाना है, मुझे मेरी गर्लफ्रेंड के पास जाना है।
ओके तो जाते जाते आ, एक शेरो शायरी बोलो।
दिल बना तो दिल वाले बने, हुस्न बना तो परवाने बने।
ओहो क्या बात है
दिल बना तो दिल वाले बने, हुस्न बना तो परवाने बने।
क्या बात है।
कुछ ना कुछ तेरे में बात ज़रूर है मेरे दोस्त, वरना यूँ ही नहीं शहर में पागल खाने बने। <laughs>
अबे तू मुझे पागल कहता है? अरे तू मेरा दोस्त है, अरे दोस्ती का फ़र्ज़ अदा कर।
हम दोस्ती का फ़र्ज़ ज़रूर अदा करेंगे और एक न एक दिन अपने दिल पे पत्थर रखकर हम खुद तुझे पागल खाने छोड़ाएँगे। <laughs>
दोस्तों, ये मंकी इस तरह से बात करता रहेगा तो इसी तरह से बात करता रहेगा, लेकिन मेरा एक काम है कि मैं इसका मुँह बंद करता हूँ और आज का ये शो यहीं पे समाप्त करता हूँ। Thank you very much, thank you very much, thank you very much. मैं <clears throat> बहुत सारी जो शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ SBY Academy का और युक्ति मेहंदी रत्था और उनकी पूरी टीम का कि उन्होंने मुझे यहाँ पे बुला के आप सबका मनोरंजन करने की एक चांस दिया, इसलिए बहुत बहुत धन्यवाद। जाते जाते यही कहूँगा कि कुछ भी हो टेंशन बिल्कुल मत लो, ज़िंदगी में कुछ भी होता है हमें उसी स्पिरिट के साथ लड़ना है, क्योंकि मुंबईकर वो है जो किसी भी सिचुएशन से बाहर निकल के आता है। हम लोग अपनी स्पिरिट के लिए जाने जाते हैं दोस्तों। देखिए स्पिरिट मेरा कैसा रहा, मेरे पास पावर कट चला गया, फिर भी मैं सोचा यार अभी लेटली ज्वाइन होऊँगा तो युक्ति जी फिर से मुझ पे मतलब वो जो चिढ़ जाएँगी, इसलिए मैंने अपना मोबाइल से मैं ज्वाइन किया। एंड I hope that कि मैंने आपको हंसाया है। Thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you Amit, बहुत मजा आया, बहुत मजा आया। Thank you everybody for joining in. और इतने अच्छे सेशन के बाद एक अच्छा फीडबैक जरूर बनता है। मैं फटाफट स्क्रीन शेयर करके आपको बताना चाहूँगी आप कहाँ फीडबैक शेयर कर सकते हैं। Please go to the wellness camp page from where you connect for all our sessions. You would have come to emotional wellness and, uh, clicked here for 11 a.m. Since we are at it, please know laughter yoga session is happening again at 4 o'clock. If you've missed it, you have to be there. Also invite all your friends and network to enjoy. Use Wellness Camp code and get free access to this amazing camp we put only for you all.
And then in the end, Amit is coming back again today at 7 o'clock for another amazing session that you just saw. On this page, you will see an option called chat. Please click there and you will see an option here on top right called add a question or comment. Once you click on this, you will be able to put your feedback here. So you can just write feedback for Amit and then write down here how you felt, how was the session for you, and post the question. Once you do that, we'll be able to see your comments here. We've been gathering a lot of amazing comments of all the sessions that have happened so far. Thank you once again, guys. Welcome to the Wellness Camp. Uh, the story has just begun. The journey has just begun. We will take another step forward at 4 o'clock, and tomorrow, uh, after the 7 o'clock event tomorrow, we will focus on mental wellness, how to deal with stress. But before that, let's laugh out loud. We will see you soon. Thank you, Amit, and thank you everyone for joining in. God bless you. Please take care.
Thank you, thank you, thank you very much.